जय श्री राम भक्तों। दोस्तों, महाभारत में अनेकों विनाशकारी अस्त्रों एवं शस्त्रों का प्रयोग हुआ था तथा इस युद्ध में बहुत से योद्धा वीरगति को प्राप्त हुए थे व अनगिनत सैनिक मारे गए। परंतु क्या आपको कुछ ऐसे 5 महाविनाशकारी अस्त्रों के बारे में पता है जो महाभारत में प्रयोग हुए थे? आइए इस वीडियो में आज हम आपको उन 5 महाविनाशकारी अस्त्रों से परिचित कराते हैं, लेकिन इससे पहले हम आपको अस्त्र एवं शस्त्र में भेद बता देते हैं। दोस्तों, प्राचीन भारत में अस्त्र शब्द का प्रयोग उन हथियारों के लिए किया जाता था जिन्हें मंत्रों द्वारा शक्ति प्रदान कर दूर से शत्रु पर फेंका जाता है। इन्हें अग्नि, वायु, विद्युत एवं यांत्रिक उपायों से प्रक्षेप किया जाता है। वहीं शस्त्र शब्द का प्रयोग ऐसे हथियारों के लिए होता था जिनका प्रयोग शत्रु के निकट जाकर किया जाता था। शस्त्र के प्रहार से शत्रु को चोट पहुंचाई जाती थी तथा कुछ शस्त्र के प्रहार प्राणघातक होते थे। अगर 5 महाविनाशकारी अस्त्रों के बारे में बात करें तो इसमें सबसे पहले आता है ब्रह्मास्त्र। दोस्तों, ब्रह्मास्त्र यह संसार के रचयिता परमपिता ब्रह्मा का अस्त्र है। यह अस्त्र अत्यधिक विकराल एवं अचूक है, अर्थात यदि इस अस्त्र का प्रयोग किसी पर किया तो उसकी मृत्यु निश्चित है। यह अपने शत्रु का नाश करके ही वापस लौटता है। यदि इस अस्त्र का एक बार प्रयोग हो गया तो इसे तब तक नहीं रोका जा सकता था जब तक इसे रोकने के लिए दूसरे ब्रह्मास्त्र का प्रयोग न किया जाए। प्राचीन काल के अस्त्रों में यह सर्वाधिक प्रसिद्ध था। ब्रह्मास्त्र का प्रयोग महाभारत में अर्जुन और अश्वत्थामा के अलावा कर्ण जानता था, परंतु अपने गुरु के श्राप के कारण कर्ण अपने अंत समय में इसके प्रयोग करने की विद्या भूल गया था। दोस्तों, दूसरे महाविनाशकारी अस्त्र के बारे में बात करें तो वह है ब्रह्मशिरा। ब्रह्मशिरा एक बहुत ही खतरनाक एवं महाविनाशकारी अस्त्र था जो बहुत ही कम युद्ध में प्रयोग हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि यह ब्रह्मास्त्र से भी कई गुना विनाशकारी अस्त्र था तथा ब्रह्मा जी के 4 सरों के नाम पर इसका नाम ब्रह्मशिरा पड़ा था। इसका प्रयोग महाभारत के युद्ध में श्री कृष्ण और गुरुद्रोण के अलावा सिर्फ अर्जुन व अश्वत्थामा जानते थे, परंतु अश्वत्थामा को ब्रह्मशिरा के बारे में अधूरा ज्ञान था। अश्वत्थामा ब्रह्मशिरा को चलाना तो जानता था, परंतु इस अस्त्र को वापस लेना उसे नहीं आता था। जब महाभारत के युद्ध में एक बार अर्जुन और अश्वत्थामा का सामना हुआ था, तब अश्वत्थामा ने अर्जुन पर ब्रह्मशिरा को प्रयोग किया। उसके जवाब में अर्जुन ने भी अश्वत्थामा पर ब्रह्मशिरा का प्रयोग किया, परंतु बाद में जब ऋषि मुनियों ने अर्जुन एवं अश्वत्थामा को समझाया कि इन दो महाविनाशकारी अस्त्रों के आपस में टकराने से पृथ्वी में प्रलय आ जाएगी, अतः इन्हें वापस ले लो, तब अर्जुन ने ब्रह्मशिरा को वापस ले लिया। परंतु अश्वत्थामा को ब्रह्मशिरा वापस लेने का ज्ञान न होने के कारण उसने वह अस्त्र अर्जुन की पुत्रवधू उत्तरा के गर्भ में चला दिया। भगवान श्री कृष्ण ने इस पाप के लिए अश्वत्थामा को कई वर्षों तक अनेक बीमारियों के साथ जीवित भटकने का श्राप दिया था। दोस्तों, इसमें तीसरा अस्त्र है वासवी शक्ति। दोस्तों, वासवी शक्ति अस्त्र भी अन्य महाविनाशकारी अस्त्रों के समान ही था, तथा इसका सिर्फ एक बार ही प्रयोग हो सकता था। इसकी यह विशेषता थी कि यदि इसे एक बार अपने शत्रु पर छोड़ दिया जाए तो उसे कोई भी उसकी मृत्यु से नहीं बचा सकता था। वासवी शक्ति अस्त्र देवराज इंद्र का अस्त्र था, जिसे एक बार दानवीर कर्ण ने अपने शत्रु अर्जुन के वध के लिए इंद्र से मांगा था, परंतु कर्ण को वासवी शक्ति अस्त्र का प्रयोग न चाहते हुए भी अपने मित्र दुर्योधन के कहने पर अति शक्तिशाली योद्धा घटोत्कच पर करना पड़ा। दोस्तों, चौथा अस्त्र है पाशुपत अस्त्र। महादेव शिव का पाशुपत अस्त्र महाविनाशकारी अस्त्र है। इससे संपूर्ण विश्व का नाश कुछ ही पलों में हो सकता है। यह अस्त्र के संधान केवल दुष्टों के वध के लिए ही किया जा सकता है, अन्यथा यह पलटकर इस अस्त्र का प्रयोग करने वाले का ही वध कर देता था। और दोस्तों, इसमें पांचवा यानी आखिरी अस्त्र है नारायण अस्त्र। यह अस्त्र भी पाशुपत अस्त्र के समान ही अति विशाल एवं महाविनाशकारी है। इस नारायण अस्त्र से बचाव के लिए कोई भी अस्त्र नहीं है। यदि इस अस्त्र का प्रयोग एक बार किया जाता है तो संपूर्ण संसार में कोई ऐसी शक्ति नहीं है जो इसे रोक सके। इस अस्त्र को सिर्फ एक ही तरीके से रोका जा सकता है, और वह है अपने सभी अस्त्र त्याग कर नम्रतापूर्वक अपने आप को समर्पित कर देना, क्योंकि यदि शत्रु कहीं भी हो, नारायणास्त्रों से ढूंढकर उसका वध कर ही देता है। केवल इस सामने अपने आप को समर्पित कर देने पर ही यह प्रभाव रहित हो जाता है। दोस्तों, यही वह 5 अस्त्र हैं जो सबसे विनाशकारी थे और इनसे बचना लगभग नामुमकिन था। दोस्तों, क्या आप जानते थे इन अस्त्रों के बारे में? हमें कमेंट कीजिए और ऐसी ही अद्भुत जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।